आपका स्वागत है आज हम आपको गौंद मोरिंगा के बारे में जानकारी देंगे गौंद मोरिंगा आखिर है क्या जो सेजन की जो पेड़ होता है सेजन का उस पे ही ये गौंद मोरिंगा निकलता है जैसे बहुत सारे गौंद हैं बहुत सारे पेड़ों से निकलते हैं तो इसी तरह यह गौंद भी सेजन के पेड़ से निकाला जाता है दोस्तों मैं जो दिखा रहा हूं आपको यह है गौंद मोरिंगा अब आपको कौन सा गौंद मोरिंगा खाना है यह भी आपको पता होना बहुत जरूरी है उत्तर भारत में जो गौंद मोरिंगा का जो पेड़ ह जो सेजन का पेड़ होता है वे उसकी पत्या होती है कड़वी और जो साउथ में होता है साउथ इंडिया में जो सेजन के पेड़ होते हैं उनकी जो पत्या रहती है वे फीकी होती है यानि कड़वी नहीं रहती है इस चीज का आपको ध्यान रखना यह जो आप गॉंद देख फीका होता है ये भी मैं आपको बता रहा है इसको ये बेसवाद नहीं होता कड़बा नहीं होता इस चीज़ का आपको द्यान लखना है और ये सपेद होना चीए ये बहुत जरूरी है आपको समझना कि आपको सपेद मौरिंगा गौंद ही खाना है आखिर हमने ये सब कुछ क कौन सा आपको गौंद खाना है किस छितर का खाना है और इसका क्या क्या फायदे हैं मैं आज आपको बताऊंगा बहुत लोग परेशान हैं अपने चेहरे की सुंदरता की वज़े से जहाईया हैं काले निसान हैं काले धब्बे हैं और काले घेरे आख के नीचे लगातार ब आपको गौंद मोरिंगा का इस्तमाल करना है उसको खाना है खाने का तरीका क्या है इसको आपको लेना है एक गहूं से दो गहूं के दाने के बराबर आप इसको पॉडर फॉम में यूज करना है इसे आप अच्छी तरह से पीस के इसका पॉडर बना लेना और इसको पानी के स साथ खाया जाता है रोज सुबह को खाली पेट दिन में एक ही टाइम आपके सरीर की तवचा तो पूरी तरह से साफ होगी चमक भी आएगी अगर किसी तरह से लंबे समय से कोई इंफेक्शन आपके सरीर पर बना हुआ है तवचा के उपपर तो वे भी ठीक हो जाता है पूरी की समस्या बनी रहती है तो वे भी ठीक हो जाती है और इसके अलावा जिनको इस्टोन की समस्या रहती है जिनको पत्री की समस्या बनी रहती है अगर वे इसका उपयोग लगातार करते हैं तो उनकी पत्री धीरे-धीरे गलकर खतम हो जाती है और जो नए साधी सुदा जोड बस आपको एक चीज का ध्यार नखना है जब भी आप गौन मौरिंगा का इस्तमाल करते हैं तो आपको बैस्ट गौन मौरिंगा का ही इस्तमाल करना है अगर अच्छे रिजल्ट पाने हैं आपको यह गौन मौरिंगा चाहिए तो आपको www.jadibootystore.com पर आसानी से मिल जाएगी वहाँ पर आप जाके इसे बुक कर सकते हैं दोस्तों हमारा वीडियो आपको अच्छा लगाए तो इसे लाइक जरूर कीजिए और सेर जरूर कीजिए अगला वीडियो देखने के लिए बैल आइकन का बटन जरूर दवाए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आरवेज साला है आरवेज की पाट साला नमस्कार